Hello students, welcome to my channel. I am Rashmi, your MathsTeacher. तो मिसलेनियस एक्सरसाइज में नेक्स्ट हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं फाइव सिक्स जितने हो सके इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव ये आपने पहले किया हुआ है इस तरह का क्वेश्चन, तो हम देखो उसी तरीके से करेंगे। आपने देखो कहाँ किया बताती हूँ मैं। हाँ ये देखो, ये आपका क्वेश्चन क्या है, रूट थ्री प्लस रूट टू की power six minus root three minus root two की पावर सिक्स, इस तरह से ना। तो ये देखो एट पॉइंट वन एक्सरसाइज में हमने क्वेश्चन नंबर इलेवन किया, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व किया, ये बिल्कुल ऐसे ही है। यहाँ पे वैल्यू अंदर चेंज है, यहाँ पावर सिक्स है, यहाँ पावर फोर है। तो आपने क्वेश्चन में क्या कहा था कि आप यहाँ वेरिएबल की पावर्स को सॉल्व कर लो, तो उससे क्या होता है लास्ट में जो आंसर बचता है उसमें हम ए की जगह रूट थ्री रख रहे थे और बी की जगह रूट टू रख रहे थे, क्योंकि वैल्यू तो सेम है ना, ए प्लस बी तो रूट थ्री प्लस टू है, A minus B root three minus two है, तो वैल्यू सेम है यहाँ पर। तो हम इसी तरीके से सॉल्व करेंगे ताकि ज्यादा क्वेश्चन कॉम्प्लिकेटेड ना हो। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन आपको आते हैं तो पहले आप वेरिएबल के लिए सॉल्व कर लो, बाद में उसकी वैल्यू को वहां पे पुट कर लो। तो ये सेम ही क्वेश्चन है, अगर आपने देखो तो रूट थ्री प्लस रूट टू की यहाँ पावर फोर है और यहाँ पर आपकी पावर क्या है, सिक्स है, ठीक है। बाकी साइन सब कुछ सेम है अगर आप देखोगे एट पॉइंट वन एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर इलेवन है। तो हम भी इसको एक वेरिएबल की फॉर्म में लेकर के सॉल्व करेंगे। बाद में हम यहाँ पे ए की जगह पे क्या पुट कर देंगे रूट थ्री और बी की जगह क्या पुट कर देंगे रूट टू पुट कर देंगे। तो लेट जो हमारी गिवन इक्वेशन है उसको हमने x plus y की power root six minus x minus y की पावर रूट सिक्स की फॉर्म में लिख दिया। सबसे पहले हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमने यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया। फॉर्मूला हमेशा लिखना है जब भी आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी फॉर्मूला आपको पता है। तो बाइनोमियल से हम इसको एक्सपांड करेंगे, तो बाइनोमियल का हमने यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया। तो सबसे पहले यहाँ पे आप क्या करोगे, एन की जगह पे क्या रखेंगे, सिक्स रखेंगे, ए की जगह पे एक्स रखेंगे, बी की जगह पे वाई रखेंगे। तो पुट करो आप यहाँ पे क्या हो जाएगा, summation r equal to zero to six हो जाएगा, सिक्स सी आर हो जाएगा, ए यानी कि आपका एक्स की पावर सिक्स माइनस आर हो जाएगा और बी कौन है तो वाई की पावर यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। बस अब हम इसको यहाँ पे क्या करते हैं, एक्सपांड करते हैं, r equal to zero one two three put करेंगे जब तक कि आर की वैल्यू सिक्स ना आ जाए। तो टोटल आपकी सेवन स्टेप्स आएगी, पावर सिक्स है इसलिए। तो सबसे पहले आपका क्या हो जाएगा, सिक्स सी जीरो एक्स की power six minus zero y की पावर जीरो, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, सिक्स सी वन, एक बार जीरो रखना है, आर की जगह सब जगह जीरो, फिर आर की जगह वन, फिर आर की जगह टू, ऐसे ही रखेंगे ना, यहाँ वाई की पावर आर आएगा, ठीक है। फिर आपका सिक्स सी वन एक्स की पावर सिक्स माइनस अब क्या हो जाएगा, अब सिक्स से एक कम हो जाएगी, यहाँ फाइव हो जाएगी, यहाँ पे एक बढ़ जाएगी, यहाँ घटती जाएगी, यहाँ बढ़ती जाएगी। फिर आपका आएगा सिक्स सी टू, एक्स की पावर एक कम फोर हो जाएगी, यहाँ वाई की पावर टू हो जाएगी। सबका सम हमेशा क्या होना चाहिए, सिक्स आना चाहिए। फिर आपका यहाँ हो जाएगा सिक्स सी थ्री, एक्स की पावर थ्री हो जाएगी, वाई की पावर बी यहाँ पर थ्री हो जाएगी। थ्री प्लस थ्री सिक्स है ना? फिर सिक्स सी आपका यहाँ पे फोर हो जाएगा, एक्स की पावर टू हो जाएगी, वाई की पावर फोर हो जाएगी। फिर नेक्स्ट आपका हो जाएगा सिक्स सी फाइव हो जाएगा, एक्स की पावर वन हो जाएगी, वाई की पावर फाइव हो जाएगी। और सिक्स सी सिक्स हो जाएगा, एक्स की पावर ज़ीरो हो जाएगी और वाई की पावर सिक्स हो जाएगी। ठीक है, देखो एक्स की पावर कम होती जा रही है, six five four three two one zero और वाई की बढ़ती जा रही है zero one two three four five six. बस अब एक बार हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे वैल्यू पता होनी चाहिए, तो वैल्यू लिखो यहाँ पे आपकी क्या हो जाएगी, तो सिक्स सी ज़ीरो जो होगा हमारा सिक्स सी सिक्स के इक्वल होगा। ठीक है, ये हम तो कब से सॉल्व करते हैं, अब तो मिसलेनियस में आ गए हम। तो ये दोनों वैल्यू क्या होती है, वन के इक्वल होती है, जब नीचे जीरो हो या फिर आपका सिक्स हो, जो एन है वही एन सी एन भी वन होता है और सिक्स एन सी जीरो भी आपका वन होता है। फिर नेक्स्ट आपका सिक्स सी टू किसके इक्वल होगा, सिक्स माइनस टू यानी सिक्स सी फोर के इक्वल होगा। तो ये बहुत शॉर्ट तरीका, सिक्स सी टू है ना, ऊपर दो लिख दो, छह इंटू पांच, नीचे दो लिख दो, एक इंटू दो। ये नीचे बढ़ते हुए मतलब ऊपर घटते हुए, तो ये कैंसिल हो गया थ्री टाइम, तो ये फाइव थ्री जा कितना आ गया आपका यहाँ पर फिफ्टीन आ गया। ठीक है, इसके बाद हमारा सिक्स सी वन रह गया, सिक्स सी वन तो सिक्स माइनस वन यानी सिक्स सी फाइव के इक्वल होगा। तो ये six C one N C one किसके इक्वल होता है, एन सी वन होता है एन के इक्वल, तो यहाँ एन क्या है आपका सिक्स है, तो ये आपका यहाँ पर सिक्स आ गया। तो अब बचा क्या आपका सिक्स सी थ्री बचा, तो सिक्स सी थ्री किसके इक्वल होगा, तो ये six into five into four ऊपर घटते हुए लिख दिया, नीचे बढ़ते हुए one into two into three, तो ये कैंसिल हो गया, फाइव फोर कितना हो गया ट्वेंटी हो गया। तो सारी सात वैल्यू आ गई, एक दो तीन चार पांच छह सात हो गई। यस, अब आप यहाँ पे इसको सॉल्व कर दो। तो सिक्स सी जीरो हमारा वन आया था, एक्स की पावर यहाँ पे सिक्स था, वाई की पावर जीरो क्या होता है तो वो भी वन होता है। फिर सिक्स सी वन कितना आया, तो ये आपका सिक्स आया, एक्स पावर फाइव हो गया, वाई पावर वन हो गया। फिर सिक्स सी टू कितना आया, तो ये आपका फिफ्टीन आया, तो fifteen x power four y square हो गया। फिर सिक्स सी थ्री कितना आया, तो ये हमारा ट्वेंटी आया, ट्वेंटी एक्स की पावर थ्री वाई पावर थ्री हो गया। फिर सिक्स सी फोर कितना आया, तो फिफ्टीन आया, तो fifteen x square y four हो गया। सिक्स सी फाइव हमने कैलकुलेट किया, सिक्स आया, तो ये एक्स वाई पावर फाइव हो गया। और सिक्स सी सिक्स हमारा वन आया, तो ये भी आपका यहाँ पे वन हो गया, एक्स पावर जीरो भी वन हो गया और ये वाई की पावर सिक्स हो गया। तो बस ये हमने यहाँ पे सॉल्व करके इसको लिख दिया। ठीक है, तो ये यहाँ पे चाहो तो ये वन से जब मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आप लिख सकते हो। और यहाँ पे देखो चेक भी कर लो, आपका आंसर राइट ईयर होंगे। देखो यहाँ सबकी पावर जो है सम सबका सिक्स आएगा, यहाँ सिक्स से एक्स फाइव है वाई वन है, तो फाइव प्लस वन भी सिक्स होता है। फिर आपका फिफ्टीन एक्स फोर है वाई स्क्वायर, तो फोर प्लस टू भी सिक्स होता है। फिर twenty x three y three, तो थ्री प्लस थ्री भी सिक्स होता है। Then fifteen x square y four, तो फोर प्लस टू सिक्स होता है। फिर six x y power five, तो फाइव प्लस वन आपका सिक्स हो गया और ये वाई पावर सिक्स हो गया। ठीक है, तो अभी हमने यहाँ पे क्या कैलकुलेट किया, एक्स प्लस वाई की पावर सिक्स। नाउ अब हम इसको कैलकुलेट करते हैं, फिर बस माइनस का साइन ही तो लगाना है।
नाउ आपका यहाँ पर क्या हो गया, तो ये तो हम क्या डायरेक्ट लिख सकते हैं, एक्स माइनस वाई की पावर सिक्स। तो यहाँ पे ये कैसे हो जाएगा, बीच में माइनस नहीं होना चाहिए, हमारे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग बीच में क्या होता है, प्लस होता है। तो ये यहाँ पे प्लस कर दिया, y का साइन y को पकड़ा दिया, तो ये हमने यहाँ पे रख दिया। अब बस आप यहाँ पे क्या देखोगे कि जहां पे भी y की पावर ऑड है वो टर्म नेगेटिव हो जाएगी और जहां y की पावर इवन है वो आपकी पॉजिटिव रहेगी। देखो कैसे, यहाँ x की पावर सिक्स है, यहाँ तो y है ही नहीं, तो ये आपका x की पावर क्या रहेगा, सिक्स ही रहेगा। फिर यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे y की पावर कितनी, वन है, वन है तो ऑड है, ऑड है तो यहाँ पे माइनस वाई होगा ना, माइनस वाई होगा तो ये पॉजिटिव आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो ये माइनस का सिक्स एक्स की पावर फाइव वाई हो जाएगा। फिर यहाँ y की पावर क्या है, इवन है, टू तो इवन होती है ना, तो ये पॉजिटिव हो जाएगी। बस ऐसे ही लिख देना, ने, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव, क्योंकि x हमारा पॉजिटिव है ना तो पहली टर्म पॉजिटिव आएगी। एक्स फोर वाई स्क्वायर हो गया। फिर यहाँ y की पावर थ्री क्या है, ऑड है, तो ये नेगेटिव हो जाएगा, twenty x cube y cube हो गया। फिर y की पावर फोर आपका इवन है तो ये आपका पॉजिटिव रहेगा, fifteen x square y power four. फिर ये आपकी y की पावर ऑड है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, सिक्स एक्स वाई की पावर आपकी फाइव हो गई, और y की पावर सिक्स क्या है आपका इवन है ना, तो ये आपका यही रहेगा। तो बस अब हमें यहाँ पे करना क्या है, आ, इस वाली टर्म को और इस वाली टर्म को साथ में लिखना है और बीच में क्या लगाना है, माइनस का साइन लगाना है। तो यहाँ पे देखो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, बस फाइनल आंसर लेकर के आ रहे हैं ताकि फिर हम यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू को पुट कर सकें। तो अब यहाँ पे लिखो now x x plus y की पावर सिक्स, यहाँ माइनस का साइन एक्स माइनस वाई की पावर सिक्स, यही लिखा ना, ये लिखा और हमने ये लिखा है। बस अब इसका सोल्यूशन ये रहा, इसका सोल्यूशन ये रहा। तो आप यहाँ पे देखो बीच में माइनस का साइन है ना, तो ये सब के साइन यहाँ पे क्या होंगे, बदल जाएंगे। अगर मैं यहाँ पे बाहर माइनस इस तरह से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये माइनस क्या करेगा, सारे पॉजिटिव को तो नेगेटिव कर देगा और सारे नेगेटिव को क्या कर देगा, पॉजिटिव कर देगा, क्योंकि माइनस प्लस माइनस होता है और माइनस माइनस क्या होता है, यहाँ पर प्लस होता है। तो पहले इस वाली टर्म को लिखना है एज इट इज, ताकि हम कैंसिल क्या हो रहे हैं वो लिख सकते हैं। एक्स की पावर सिक्स हो गया, फिर six x power five y हो गया, ये लिख रहे हैं अभी हम, ठीक है, fifteen x power four y square हो गया, देन आपका यहाँ पर twenty x cube y cube हो गया, देन आपका यहाँ पर fifteen x square y power four हो गया, फिर आपका यहाँ पे सिक्स एक्स वाई की पावर फाइव हो गया, फिर वाई पावर आपका सिक्स हो गया। अब ये रहा माइनस का साइन आ रहा है, तो ये माइनस का साइन यहाँ पे सबके साइन को बदल देगा। एक्स पावर सिक्स पॉजिटिव है, नेगेटिव हो जाएगा, ये नेगेटिव है तो ये आपका यहाँ पर पॉजिटिव हो जाएगा, फिर ये पॉजिटिव है तो ये आपका यहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा, फिर ये नेगेटिव है तो ये आपका यहाँ पर पॉजिटिव हो जाएगा, फिर पॉजिटिव नेगेटिव हो जाएगा fifteen x square y square, फिर आपका ये नेगेटिव यहाँ पे पॉजिटिव हो जाएगा सिक्स एक्स वाई की पावर फाइव, और ये पॉजिटिव आपका यहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा। तो बस अब देखो क्या कैंसिल हो रहा है, तो ये एक्स की पावर सिक्स से आपका एक्स की पावर सिक्स यहाँ पे कैंसिल हो गया, फिफ्टीन से ये कैंसिल हो गया, इस फिफ्टीन से ये कैंसिल हो गया, और, और, और एक और वाई पावर सिक्स से वाई पावर सिक्स कैंसिल हो गया। तो द फाइनली आपका बचा क्या यहाँ पे, देखो जो यहाँ पे बचेगा वो यहाँ पे, तो सिक्स प्लस सिक्स कितना हो गया, तो यह हो गया आपका ट्वेल्व एक्स की पावर फाइव वाई बच गया। फिर ये ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी तो ये आपका यहाँ पर हो गया फोर्टी, क्योंकि पावर तो सेम है ना, पावर तो चिपकी हुई है, हमें सिर्फ नंबर देखना, बस ये देखना यहाँ ये सेम होनी चाहिए। तो ये एक्स क्यूब वाई क्यूब हो गया। फिर आपका यहाँ पे क्या बचा, ये दोनों बच गए, तो ये सिक्स एक्स और ये वाला, तो सिक्स प्लस सिक्स, नहीं नहीं एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, कुछ गड़बड़ हुई क्या, यहाँ पे आपका क्या क्या बचा, वन टू थ्री बचा है, तो ये तो हमने सॉल्व करा ना एक्स पावर, हाँ ये बच गई, ये दोनों सिक्स प्लस सिक्स की क्या हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। ये तो ये तो दोनों हम ऐड कर चुके हैं, तीन टर्म वन टू थ्री ऊपर बची और वन टू थ्री नीचे बची, नीचे टोटल आपकी यहाँ पे कितनी आएगी, सिक्स ऊपर है नीचे थ्री आएगी, तो ये ट्वेल्व एक्स वाई की पावर फाइव हो गया। तो ये हमारा यहाँ पर फाइनल सोल्यूशन हो गया किसका, एक्स प्लस वाई की power six minus x minus y की पावर सिक्स का। बस अब हमें क्या करना है, जो हमारा क्वेश्चन है उसको अब हम लेकर आते हैं, ठीक है। तो अब हमने अपना क्वेश्चन यहाँ पे लिख दिया कि भाई हमारा क्वेश्चन तो ये वाला था, ये तो हमने फॉर्मूले की फॉर्म में सॉल्व किया था कि ईजी हो जाए। तो x की जगह रूट थ्री रख रहे हैं, y की जगह रूट टू रख रहे हैं, तो ये मैंने यहाँ साइड में लिख दिया। तो अब बस आप रख दो, ये ट्वेल्व हो गया, x की जगह हमने रखा रूट थ्री की पावर फाइव, y यानी कि रूट टू हो गया, ठीक है। फिर आपका यहाँ पर हो गया फोर्टी, फिर x यानी कि रूट थ्री की पावर थ्री और रूट टू की पावर भी यहाँ पर थ्री हो गया। फिर ट्वेल्व आपका x कितना यहाँ पर रूट थ्री है और y यानी कि रूट टू की पावर यहाँ पर क्या हो गया, फाइव हो गया। तो बस अब हमें इसको सॉल्व करना है और हमारा आंसर यहाँ पे आ जाएगा। तो देखो एक चीज यहाँ पे समझो, यहाँ पे जब भी हमारा कोई रूट का नंबर होता है ना, जैसे हमारा यहाँ पे रूट एक्स हो गया, इसकी पावर जब भी आपकी इवन होगी, इवन होगी यानी टू हो, फोर हो, सिक्स हो, एट हो, ये फोर हो या सिक्स हो या एट हो, ये सॉल्व हो जाती है। क्यों, कैसे सॉल्व हो जाएगी, कट जाती है। देखो एक्स रूट का मतलब क्या होता है, एक्स की पावर वन बाय टू। अब इसके प्रोडक्ट में अगर मैं टू लिखती हूँ तो भी ये कैंसिल हो जाएगा, अगर मैं फोर लिखूंगी तो टू टाइम कैंसिल होगा, अगर मैं सिक्स लिखूंगी तो थ्री टाइम कैंसिल होगा और एट लिखूंगी तो फोर टाइम कैंसिल होगा। तो हमेशा ये रूट यहाँ पे हट जाएगा और ये अगर टू था तो पावर वन हो गई, फोर था तो ये एक्स स्क्वायर हो गया, सिक्स था तो ये एक्स क्यूब हो गया, ऐसे यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। तो हमेशा जब भी कोई रूट पे पावर आती है तो आप उसको ट्राई करो कि अगर ये पावर फाइव है ना तो इसको आप इवन बनाने की कोशिश करो। इवन कैसे बनाओगे, तो रूट एक्स की पावर फोर अलग कर दो और एक रूट एक्स वहां पे अलग कर दो। रूट एक्स की पावर फाइव का मतलब क्या है, रूट एक्स यहाँ पे फाइव टाइम लिखा हुआ है, यही मतलब होता है ना, थ्री टाइम, फिर आपका फोर टाइम और फिर ये आपका फाइव टाइम लिखा हुआ है। तो फाइव टाइम लिखा हुआ है तो हम चार का अलग ग्रुप बना लेते हैं, एक का अलग ग्रुप बना लेते हैं, क्योंकि ये हमें पता है सॉल्व हो जाएगा। कैसे सॉल्व हो जाएगा, एक्स की पावर रूट का मतलब होता है वन बाय टू और या मल्टीप्लाई में फोर हो रहे हैं, तो ये कैंसिल हो गया, टू हो गया। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हो गया, एक्स स्क्वायर अलग चला गया और रूट एक्स अलग चला गया। कम से कम सॉल्व तो हो रहा है ना, एटलीस्ट यहाँ पे सॉल्व हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे कि क्योंकि वहां तो एक्स था लेकिन यहाँ पे नंबर है, नंबर तो सॉल्व होंगे, तो ये आपका क्या हो गया ट्वेल्व तो हम एज इट इज रखते हैं, फिर आपका रूट थ्री की पावर फोर अलग कर देते हैं और एक रूट थ्री यहाँ पे अलग कर देते हैं। रूट टू तो रूट टू ही रहेगा क्योंकि इसके पास तो पावर वन है ना, इवन इवन कर दिया, यहाँ वन हो गया वन हो गया।
अब ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। सेम यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो फोर्टी है, रूट थ्री की पावर थ्री है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, रूट थ्री की पावर टू अलग कर देते हैं और एक रूट थ्री को अलग कर देते हैं। सेम यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, रूट टू की पावर टू अलग कर देते हैं और एक रूट टू अलग कर देते हैं। भाई ये सॉल्व नहीं हो रहे, इनको अलग कर दिए, जो सॉल्व हो रहे हैं वो अलग कर दिए। फिर आपका यहाँ पे ट्वेल्व हो गया, रूट थ्री तो आपका एज इट इज रह गया, रूट टू एक बाहर निकाल दिया और एक रूट टू की पावर हमने फोर कर दिया, तो फोर प्लस वन वापस फाइव ही हो जाएगा ना। अब इधर देखो आप यहाँ पे ये रूट थ्री की पावर फोर है, तो रूट थ्री की पावर फोर को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो थ्री रूट का मतलब होता है वन बाय टू और इंटू क्या प्रोडक्ट में क्या है फोर है, तो टू से फोर कैंसिल हो गया टू टाइम, यानी क्या बचा थ्री स्क्वायर, तो थ्री स्क्वायर कितना होता है आपका नाइन होता है। तो ये नाइन इससे सॉल्व हो जाएगा ना। इसका सोल्यूशन हमने जब किया तो हमारा कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है। तो ये सॉल्व हो रहा है, इसलिए जहां जहां सॉल्व हो रहा है उसको हम सॉल्व करेंगे। तो ये आपका यहाँ पर हो गया ट्वेल्व और रूट थ्री की पावर फोर को जब हम सॉल्व करें तो यार नाइन और root a into root b क्या होता है, अंडर रूट ए बी हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा थ्री इंटू टू हो जाएगा। रूट में एक में चले जाते हैं ना, अगर अलग अलग लिखे हुए हैं तो ये एक रूट में नहीं चले जाते हैं ऐसे। देखो root a into root b को हम क्या लिखते हैं, under root of a b लिखते हैं, ये तो हम नाइन्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे आ गया। फिर यहाँ पे देखो ये आपका यहाँ पे प्लस फोर्टी हो गया। अब रूट थ्री का स्क्वायर है तो रूट क्या होता है वन बाय टू से ये टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे सिर्फ आपका थ्री बचा। फिर यहाँ पे वन बाय टू से ये टू कैंसिल हो गया तो यहाँ पे आपका टू बचा और root three into root two मिलके फिर से आपका क्या हो गया under root of three into two हो गया। यहाँ पे देखो नहीं समझ में आया फिर से देखो, कोई बात नहीं, समझ टेंशन नहीं लेने का, जो समझ में नहीं आ रहा वो वापस देखो। रूट थ्री की पावर क्या है टू है, तो रूट थ्री की पावर टू है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री, रूट को हम क्या लिखते हैं वन बाय टू, इस रूट को हम वन बाय टू लिखते हैं, इंटू क्या है आपका टू, टू से टू कैंसिल हो गया, थ्री की पावर वन क्या होता है थ्री होता है, तो ये हमने थ्री लिखा। सेम यहाँ पर भी ऐसे ही लिखा। अब यहाँ पर देखो आपका क्या हो गया, ये तो ट्वेल्व हो गया, ये आपका root three into root two कितना हो गया रूट सिक्स हो गया। अब रूट टू की पावर फोर, तो इसको भी ऐसे ही सॉल्व करेंगे। रूट टू की पावर क्या है हमारा फोर है, दैट मीन्स टू की पावर रूट का मतलब क्या होता है वन बाय टू होता है, और ये आपका फोर है तो टू की टेबल में फोर आया टू टाइम, तो टू की पावर टू कितना हो गया आपका यहाँ पर फोर हो गया, ठीक है। तो बस अब कुछ नहीं करना है, अब हमने जो रूट से बाहर आ सकते थे वो सारे निकाल लिए, बाकी हमने रख दिए। तो ये मैंने यहाँ सीधा सिक्स कर दिया, बाकी यहाँ थ्री इंटू टू लिख सकते हो। तो ट्वेल्व नाइन जा वन जीरो एट होता है और ये रूट सिक्स हो गया। फिर आपका ये थ्री टू जा सिक्स हो गया और six into forty two forty root six हो गया, और ये ट्वेल्व इंटू फोर तो ये फोर्टी एट आपका रूट सिक्स हो गया। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या हुआ, ये इन सबको जब आप ऐड करोगे तो ये आपका आएगा three ninety six root six, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। तो अगर आप इसको जैसा क्वेश्चन लिखा वैसे सॉल्व करोगे ना तो ये यहाँ पे जब आप आओगे तो बहुत इतनी सारी चीजें सॉल्व करनी पड़ेगी। यहाँ रूट थ्री की पावर सिक्स आएगा, यहाँ रूट थ्री की पावर फाइव, फिर रूट टू आएगा। तो इससे अच्छा है ना कि हम यहाँ पे सात टर्म को सॉल्व करें, इससे अच्छा है कि हम लास्ट की थ्री टर्म को ही सॉल्व कर लें इतना सा, ठीक है। तो गलती नहीं होगी, तीन तीन टर्म में ज्यादा गलती नहीं होगी, लेकिन सात टर्म में जब आप करोगे तो कहीं ना कहीं मिस्टेक हो सकती है। नाउ नेक्स्ट देखो, तो ये भी हमारा वैसे ही क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, find the value of a square plus under root of a square minus one की power four plus a square minus under root of a square minus one की पावर फोर। तो आप यहाँ पे क्या दे रहे हो, ब्रैकेट के अंदर टर्म सेम है, यहाँ भी ए स्क्वायर है, यहाँ भी ए स्क्वायर है, यहाँ a under root of a square minus one है, यहाँ भी under root of a square minus one है, बट यहाँ प्लस है, यहाँ माइनस है। तो अच्छा है ना कि हम इस कॉम्प्लिकेटेड की टर्म को लेकर के सॉल्व करें, इससे अच्छा हम इसको एक वेरिएबल में लेट कर लेते हैं और लास्ट में हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेंगे। तो अगर इसे हम कंपेयर करते हैं तो यहाँ पे हमारा एक्स कौन है, एक्स आपका यहाँ पर ए स्क्वायर है और वाई यहाँ पर कौन है, तो under root of a square minus one है, क्योंकि फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो प्लस से पहले होता है वो एक्स होता है, जो प्लस के बाद होता है वो आपका वाई होता है। तो हमें ए बी में लिखते हैं, बढ़िया ए है इसलिए फॉर्मूला हमने एक्स वाई में लिखा। तो बस अब आप इसको एक्सपांड करो और वैसे ही जैसे अभी हमने किया वैसे ही करेंगे। तो नाउ एक्स प्लस वाई की पावर फोर, इसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, एन फोर, अब देखो यहाँ बिना फॉर्मूले के मैं लिख के बता दूं। सबसे पहले आएगा फोर सी जीरो, इसकी पावर सबसे मैक्सिमम होगी, वाई की पावर लोएस्ट होगी। अब बस यहाँ पे आप बढ़ाते जाओ, जीरो को बढ़ाते जाओ, फोर को कम करते जाओ। फोर सी वन, एक्स की पावर थ्री, वाई की पावर वन होगी, इसकी कम होगी, इसकी बढ़ा दी। फिर आपका क्या हो जाएगा, फोर सी टू, एक्स की पावर आपकी यहाँ पर क्या हो जाएगी, टू, एक कम, वाई की पावर एक बढ़ गई। फिर फोर सी थ्री, एक्स की पावर एक और कम, वाई की पावर एक और बढ़ गई। फिर लास्ट हो जाएगा फोर सी फोर, एक्स की पावर जीरो हो गई, वाई की पावर फोर हो गई। मतलब जो यहाँ से चला ना वो यहाँ उल्टा हो जाता है, एक्स फोर है तो एक्स जीरो हो गया, वाई जीरो तो वाई फोर हो गया। तो बस अब, अब इसको यहाँ पे हम सॉल्व कर लें। हमारा फोर सी जीरो जो होता है वो किसके इक्वल होता है, फोर सी फोर के, क्योंकि फोर माइनस फोर भी जीरो होता है। ये किसके इक्वल आते हैं आपके वन के। जब एन सी एन और एन सी जीरो क्या होता है, वन होता है। फिर आपका यहाँ पर हो गया four C one, four C N C one किसके इक्वल होगा, तो फोर सी वन आपका यहाँ पे फोर सी थ्री के इक्वल होगा। तो एन सी वन जो होता है वो एन के इक्वल यानी कि फोर के इक्वल हो गया। फिर आपका फोर सी टू, तो फोर सी टू तो अकेला ही रहेगा, फोर माइनस टू भी टू ही होता है, तो ये फोर इंटू थ्री ऊपर दो लिखेंगे और घटते हुए नीचे दो लिखेंगे बढ़ते हुए, तो ये टू के टेबल में कैंसिल हो गया। नहीं तो आप एनसीएन वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो, ये तो मैं शॉर्ट तरीके से सॉल्व कर रही हूँ। एनसीएन का क्या फॉर्मूला था, factorial N factorial R factorial N minus R, इससे भी कर सकते हो, इससे भी कर सकते हो। तो ये थ्री टू सा कितना हो गया आपका, सिक्स हो गया। बस अब वैल्यू को फिर से पुट कर लेते हैं। तो ये आपका यहाँ पे फोर सी जीरो कितना है, वन आएगा, ये भी वन, तो यहाँ से सिर्फ आपका एक्स की पावर फोर बचेगा। फिर यहाँ से फोर सी वन आपका फोर आ गया, x power three y power one y होता है। फिर four C two, four C two आपका यहाँ पर कितना आ गया, सिक्स आ गया, तो ये आपका एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर हो गया। फिर आपका फोर सी थ्री फोर आ गया, तो ये फोर एक्स वाई क्यूब हो गया। फिर फोर सी फोर, तो फोर सी फोर आपका वन है, तो यहाँ पे ये भी वन, ये भी वन, तो वाई पावर फोर ही बचा। ठीक है, तो ये हमारा एक्स प्लस वाई की पावर फोर हो गया। अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं now x minus y की पावर फोर भी कैलकुलेट कर लें तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, बीच में प्लस होना चाहिए फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, तो माइनस साइन इस माइनस को पकड़ा दिया, इसी को पकड़ा दिया इसका साइन, ठीक है। तो ये x प्लस माइनस वाई की पावर फोर हो गया। अब क्या करना है, जहां पे भी y की पावर इवन है वो नेगेटिव ऑड है, जहां भी y की पावर ऑड है वो नेगेटिव हो जाएगा और जहां इवन है वो पॉजिटिव रहेगा। अभी समझाया था ना मैंने आपको, यहाँ तो y है ही नहीं तो ये तो x पावर फोर ही रहेगा। यहाँ y की पावर वन, वन क्या होता है, ऑड होता है, तो ये नेगेटिव साइन आगे आ जाएगा, तो minus four x cube y हो गया। फिर यहाँ y की पावर क्या है, इवन है, तो इवन नेगेटिव का स्क्वायर करके उसको पॉजिटिव बना देगा, तो ये six square six x square y square हो गया। फिर यहाँ y की पावर अगेन ऑड है तो ये आगे नेगेटिव हो जाएगा, फोर एक्स वाई क्यूब, और ये y की पावर फोर है तो ये y की पावर क्या रहेगा, फोर ही रहेगा, पॉजिटिव ही रहेगा क्योंकि ये पावर भी क्या है, इवन है। बस अब इन दोनों को हमें क्या करना है, ऐड करके लिखना है। नाउ जो हमारा क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग हम लिखें तो x प्लस y की पावर फोर, यहाँ बीच में है प्लस का साइन, x माइनस वाई की पावर फोर, यही हमें लिखना है ना। तो आप यहाँ पे देखो x प्लस वाई की पावर फोर की वैल्यू क्या है, ये रही, तो यहाँ लिखो x four plus four x cube y plus six x square y square plus four x y cube plus y की पावर फोर। अब यहाँ पे क्या साइन है बीच में, प्लस का साइन है, तो प्लस का साइन है तो किसी के साइन चेंज नहीं होंगे, बीच में जब माइनस होगा तो सबके साइन चेंज। देखो ये वैल्यू हमने लिख दी, अब यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस तो किसी के साइन चेंज नहीं करता, ये एज इट इज रहेगा। प्लस एक्स पावर फोर, क्योंकि देखो इसके आगे अगर मैं यहाँ पे प्लस लगा लेती हूँ तो प्लस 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 होगा, प्लस माइनस माइनस होगा, एक्स पावर फोर हो गया, फिर minus four x cube y हो गया, फिर plus x six x square y square हो गया, फिर आपका माइनस का फोर एक्स वाई क्यूब हो गया और ये वाई की पावर फोर हो गया। तो देखो ये इससे कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया, बस चार टर्म ही हमारी कैंसिल हो रही है। तो अब बचा कितना, तो ये आपका यहाँ पे हो जाएगा x four plus x four, तो ये आपका यहाँ पर हो जाएगा टू एक्स की पावर कितना हो गया, फोर हो गया। फिर ये दोनों टर्म ऐड हो जाएगी सिक्स प्लस सिक्स, तो ये आपका twelve x square y square हो गया, और ये दोनों ऐड होके क्या हो जाएंगे, टू टाइम वाई की पावर फोर हो गया। तो ये हमारा यहाँ पर फाइनल आंसर आ गया, किसका, एक्स प्लस वाई की power four plus x minus y की पावर फोर का। तो अब हमें जो वैल्यू निकाल के लानी है उसके अकॉर्डिंग हमने पहले ही कह दिया था कि भाई हमारा एक्स इतना है और वाई इतना है, ये हमारा एक्स है और ये हमारा वाई है। हमें वैल्यू किसकी चाहिए, इसकी चाहिए ना। तो नाउ अब हम यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। तो हमने लिखा now put x equal to a square and y equal to under root of a square minus one, इसके अंदर पुट करेंगे तो ये इक्वेशन हमारे ये बिल्कुल इसके सिमिलर है ना। तो यहाँ पे रखो ये टू एक्स की पावर फोर यानी ए स्क्वायर की पावर यहाँ पर फोर हो गया। फिर आपका यहाँ पर कितना हो गया <clears throat> ट्वेल्व एक्स स्क्वायर यानी ए स्क्वायर की पावर यहाँ पे टू गए। बस इस एक्स की जगह हम ए स्क्वायर रख रहे हैं। वाई स्क्वायर, तो वाई कौन है आपका under root of a square minus one, तो ये इसका हो गया whole square plus two y power four है तो under root of a square minus one की पावर यहाँ पे कितनी है आपका फोर हो गया। बस अब हमें कुछ नहीं करना, इसको सॉल्व करना है। फोर टू जा कितना हो गया, एट हो गया, तो ये तो सिंपली सॉल्व हो गया, टू ए पावर एट हो गया।
प्लस ये आपका twelve as it is two into two तो ये भी आपका यहाँ पर फोर हो गया। अब देखो ये टू है और ये रूट है तो ये टू से आपका ये रूट क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा तो ये आपका ए स्क्वायर माइनस का वन हो गया। कैसे हुआ? यहाँ पे देखो, नहीं समझ में आया तो। आ, ये देखो यहाँ पे। आ, ये क्या लिखा हुआ है? Under root of a square minus one की पावर आपका टू हो गया। तो under root of a square minus one क्या होता है? ए स्क्वायर माइनस वन का अंडर रूट मतलब पावर क्या हो गई? वन बाय टू रूट को हम पावर वन बाय टू लिख सकते हैं। तो यहाँ पे टू है तो ये टू से टू कैंसिल हो गया तो क्या बचा? सिर्फ़ ए स्क्वायर माइनस वन बचा। समझ में आ गया? तो हमने ए स्क्वायर माइनस वन लिख दिया। अब यहाँ पे रूट की पावर कितनी है? फोर है। तो जब यहाँ पे पावर आपकी फोर हो जाएगी under root of a square minus one यहाँ पे पावर कितनी है? फोर है। फोर है तो क्या हो जाएगा? पहले इस रूट की रूट का मतलब क्या होता है? वन बाय टू होता है। फोर तो इंटू फोर हो गया। तो टू से ये फोर कैंसिल हो गया टू टाइम तो यहाँ से क्या बचा? ए स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर बचा। तो ये हमें यहाँ पे स्क्वायर क्या करना पड़ेगा? फिर खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पे जब रूट से कैंसिल होगा तो ये आपका यहाँ पर बचेगा plus two a square minus one की पावर टू हो जाएगा। क्योंकि ये फोर है, ये रूट उसको क्या कर देगा? आधा कर देगा। बस अब इसको सॉल्व करो, जब तक आप इसको फाइनल सॉल्यूशन तक लिखना है। तो ये टू ए पावर एट हो गया, प्लस इसको अंदर लेके जाओ तो ये ट्वेल्व मल्टीप्लाई ट्वेल्व इन जा ट्वेल्व हो गया। और बेस सेम होता है तो पावर क्या होती है? ऐड हो जाती है। तो फोर प्लस टू यानी ए पावर सिक्स हो गया। फिर ट्वेल्व इंटू ए की पावर फोर तो ये माइनस हो गया, ट्वेल्व ए की पावर यहाँ पे क्या हो गया? फोर हो गया। ठीक है? फिर प्लस टू हो गया तो ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर हो गया तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या लग जाएगा? A square plus b square minus two a b लग जाएगा। तो ए स्क्वायर यानी ए पावर फोर हो गया बी स्क्वायर वन का स्क्वायर वन ही रहा माइनस टू ए बी मानी माइनस टू ए स्क्वायर हो गया। फिर ये आपका कितना हो गया? Two a power eight plus twelve a power six minus twelve a power four हो गया। अब इस टू को भी अंदर ले जाओ तो ये आपका यहाँ पर हो गया two a power four plus two one से आपका टू हो गया और प्लस माइनस माइनस तो फोर ए स्क्वायर हो गया। बस सॉल्व कर लो, सबसे मैक्सिमम पावर पावर के अकॉर्डिंग अरेंज कर दिया। टू ए पावर एट है, फिर आपका यहाँ पावर क्या है सिक्स है तो ट्वेल्व ए पावर यहाँ पर सिक्स हो गया। फिर ये दोनों पावर आपकी सेम है ना तो ये सॉल्व हो जाएगी। तो ट्वेल्व में से टू गया तो टेन बचा ए पावर फोर, लेकिन साइन नेगेटिव आएगा क्योंकि ट्वेल्व बड़ा है तो साइन उसका आएगा। फिर आपका ए स्क्वायर वाली टर्म आएगी तो माइनस का आपका यहाँ पर फोर ए स्क्वायर आएगा, फिर आपकी कांस्टेंट टर्म आएगी। हमेशा जब भी आप आंसर लिख करके देते हो ना तो हमेशा पावर के अकॉर्डिंग अरेंज करके उसको आंसर को दिया करो, वो बिल्कुल सही दिखता है आपका आंसर। चेक करने वाले के लिए भी इजी रहता है कि एट सिक्स फोर टू इस तरह से, उसे उल्टा पुल्टा आंसर नहीं देना, ठीक है, क्योंकि आंसर रिप्रेजेंट करने का भी एक तरीका होता है, ठीक है। तो मुझे नहीं लगता आपको कि फिफ्थ और सिक्स क्वेश्चन में कुछ आपको ऐसा चीज है जो नहीं समझ में आई, क्योंकि ये हम एट पॉइंट वन में पहले ही इस तरह के क्वेश्चन हम वहां पे कर चुके हैं। तो ये दोनों क्वेश्चन हो गए सिंपल। नेक्स्ट टू क्वेश्चन भी आपकी बहुत सिंपल है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन भी हम इसमें सॉल्व कर लेते हैं, eight nine ten next video में सॉल्व करेंगे।
Find an approximation of 0.99 power 5 using the first three term of its expansion. तो आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि आपको ये जो यहाँ पे टर्म दी हुई है आप इसका एक्सपांशन करो। एक्सपांशन किससे करते हैं हम? हमेशा हमारा जो हमारे पास फॉर्मूला है बाइनोमियल फॉर्मूला, उसी से हम एक्सपांड करते हैं। तो ये कह रहा है कि आप इसको एक्सपांड करो, लेकिन ओनली थ्री टर्म तक ही एक्सपांड करना, मतलब फर्स्ट थ्री वैल्यू ही लिखनी है। जैसे हम ए प्लस बी की पावर एन का हम एक्सपांड करते हैं ना, जैसे अभी हमने यहाँ पे किया, तो इसके अकॉर्डिंग जब हमने एक्सपांड किया तो यहाँ पे जितनी टर्म हो सकती थी फोर के अकॉर्डिंग यहाँ पे फाइव टर्म होनी चाहिए, तो वन टू थ्री फोर फाइव ही आई थी। तो यहाँ पे पावर हमारी फाइव है, तो यहाँ जितनी पावर होती है उससे ज्यादा टर्म आती है, सिक्स आएगी, लेकिन हमें फर्स्ट थ्री टर्म ही लिखनी है, आगे हमें यहाँ पे नहीं लिखना है। तो करें फिर हम इसको एक्सपांड, तो यह रही हमारी टर्म, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पे एक्सपांड किसको करना है, जीरो पॉइंट नाइन नाइन की पावर फाइव को। तो जब हम यहाँ पे एक्सपांड करने के लिए फॉर्मूला अगर देखते हैं तो वो हमारा क्या होता है, ए प्लस बी की power n equal to summation r equal to zero to n, a की पावर, चलो एन सी आर भूल गए, एन सी आर ए की power n minus r b की पावर आर, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या होनी चाहिए, दो टर्म होनी चाहिए। तो ये कोई पहला क्वेश्चन नहीं जो हम यहाँ पे कर रहे हैं कि जहाँ सिंगल टर्म दी हुई है और हम इसको दो टर्म नहीं बना सकते। हमने 8.1 एक्सरसाइज में ऐसे क्वेश्चन किए, जैसे ये 96 की पावर हमारा क्यूब था, इसको बाइनोमियल से एक्सपांड करना था, तो हमने इसको 100 माइनस क्या लिखा, फोर लिखा। हम ऐसे नंबर लिखते हैं जिसकी कैलकुलेशन इजी हो, लिख तो बहुत सारी चीजें लिख सकते हैं, 90 प्लस सिक्स भी लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन हम ऐसे नंबर लिखते हैं क्योंकि 10 की पावर को सॉल्व करना ईजी होता है। ये 102 था तो हमने 100 प्लस वन लिखा, यहाँ हंड्रेड प्लस टू लिखा, यहाँ हंड्रेड प्लस वन लिखा और यहाँ हंड्रेड माइनस वन लिखा। तो इसका मतलब हमें यहाँ पे दो टर्म चाहिए, तो इसको भी हमें क्या करना पड़ेगा, दो टर्म में चेंज करना पड़ेगा। तो दो टर्म में आप इसको कैसे चेंज कर सकते हो, तो प्लस में तो आप यहाँ पे नहीं लिखते हो क्योंकि ये वन से कम नंबर है, तो हम इसको क्या करेंगे, माइनस में लिखेंगे। तो आप यहाँ पे देखो कि ये जो हमारा यहाँ पे होगा वो होगा one minus zero point zero one होगा। नहीं समझ में आ रहा ना, तो इसको वन में से आप यहाँ पे क्या कर दो, इस नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दो तो आपको आइडिया लग जाएगा यहाँ पे क्या आएगा। जैसे देखो, जैसे किसी बच्चों को नहीं समझ में आया कि ये आपने जीरो पॉइंट जीरो वन ही क्यों लिखा, तो ऑब्वियसली ये नंबर वन से छोटा है। जैसे वन हंड्रेड टू था वो हंड्रेड से जस्ट बड़ा था तो हमने हंड्रेड प्लस कर दिया। ये नंबर आपका जीरो पॉइंट नाइन नाइन है, ये वन से बिल्कुल छोटा है, वन से जस्ट छोटा है, तो आप क्या देखोगे वन पॉइंट जीरो जीरो में से जीरो पॉइंट नाइन नाइन सब्ट्रैक्ट कर दो, कितना छोटा है तो आपको पता चल जाएगा। दस में से ए नौ गया तो एक हो गया, नौ में से नौ गया जीरो और ये जीरो, तो ये जीरो पॉइंट जीरो वन आ जाएगा। नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसको सब्ट्रैक्ट करके देख लो। आपको सिर्फ आइडिया लगाना है कि ये नंबर वन से यानी कि अगर आपका नाइन आता है तो टेन माइनस वन करोगे इस तरह से। तो आपको आइडिया लगाना है किस नंबर के ये आसपास है, तो ये वन के आसपास है तो वन माइनस हो जाएगा। पावर यहाँ पर क्या हो गया, फाइव हो गया। बट हमारे फॉर्मूले के अंदर क्या होता है, बीच में प्लस होता है, तो हम इसको प्लस की फॉर्म में लिखेंगे। तो ये क्या होगा आपका वन माइनस की जगह हमने प्लस कर दिया और माइनस का साइन हमने जीरो पॉइंट जीरो वन को यहाँ पर पकड़ा दिया, ये हमने यहाँ पे कर दिया। अब हमारे फॉर्मूले के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हो तो ए कौन है, तो ए यहाँ पर है वन और बी कौन है, तो बी आपका माइनस जीरो पॉइंट जीरो वन है। ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, बी हो गया। अब करें हम एक्सपांड, तो जब भी आपके यहाँ पे वन आता है तो हम हमेशा ये वाला लिखते हैं ताकि हम देखें कि इसमें से हम कौन सी टर्म को इग्नोर कर सकते हैं। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, summation r equal to zero to n, n कितना है आपका फाइव है। फिर आपका एन सी आर यानी कि फाइव सी आर हो गया। तो ए कौन है, ए अभी हमने लिखा वन की पावर एन माइनस आर यानी फाइव माइनस आर, और बी कौन है तो माइनस का जीरो पॉइंट जीरो वन और ये पावर आपकी आर हो गया। तो आप यहाँ पे देखो किसको इग्नोर कर सकते हो, तो हम यहाँ पर इस वाली टर्म को, जो ये वाली हमारी टर्म है ना, इसको हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि ये वन की पावर में है। वन की पावर में तो आप यहाँ पे कुछ भी आर की वैल्यू पुट कर लोगे, सॉल्व करने पर ये आपका यहाँ पर क्या आएगा, वन ही आएगा। तो वन लिखने की क्या जरूरत है, वन तो किसी से मल्टीप्लाई होके वही रहेगा, तो इसीलिए हम इसको नहीं लिखेंगे। बस अब क्या करेंगे, आर की जगह जीरो वन टू जब तक पुट करते रहेंगे जब तक आपका आर फाइव ना बन जाए। तो five C zero minus zero point zero one की पावर भी जीरो, पहले जीरो रख रहे हैं, फिर आपका यहाँ पर, और हमें लिखनी कितनी है, हमें फर्स्ट थ्री टर्म ही लिखनी है, बाकी आगे नहीं लिखनी। तो five C one minus zero point zero one की पावर भी वन, फिर आपका यहाँ पर ये हो गया five C two minus zero point zero one की पावर भी टू, और आगे वाली जो छह, पांच या छह टर्म आएगी ना, तो तीन हमने लिखी, तीन और आएगी, वो हम यहाँ पे नहीं लिख रहे, हमने डैश डैश लगा दिए कि आगे भी और टर्म्स आएगी, लेकिन हम नहीं लिख रहे, हमें सिर्फ तीन लिखने के लिए कहा। अब इसको सॉल्व करो तो five C zero N C zero आपका यहाँ पर क्या होता है, वन होता है, तो ये आपका वन हो गया। और किसी भी नंबर चाहे पॉजिटिव में हो चाहे नेगेटिव में पावर जीरो हो तो वो भी आपका क्या होता है, वन ही होता है। फिर फाइव सी वन आपका क्या होता है, तो five one, five C one यानी एन सी वन आपका एन होता है, और इसकी पावर क्या है, वन है, तो ये आपका यही रहेगा, जो है वही रहेगा। भाई ऑड पावर है तो नेगेटिव भी रहेगा और इसकी पावर वन है तो ये भी रहेगा। फिर फाइव सी टू कितनी बार सॉल्व कर चुके हैं हम, फाइव सी टू हमारा टेन होता है, यहाँ पे लिख देते फाइव इंटू फोर, नीचे टू है ना, ऊपर दो लिखेंगे, नीचे दो लिखेंगे, ऊपर घटते हुए नीचे बढ़ते हुए, दो से कैंसिल हो गया, फाइव टू जा टेन हो गया। और ये आपका यहाँ पर क्या हो गया, तो ये स्क्वायर है तो नेगेटिव, यानी अभी आपने देखा इवन और आपको सॉल्व करना ही नहीं है, यहाँ पावर क्या है, इवन है, इवन है तो नेगेटिव का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। और जीरो पॉइंट जीरो वन का हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर करना पड़ेगा। तो देखो जीरो पॉइंट जीरो वन का स्क्वायर तो यहाँ पे सॉल्व करके देखो, क्योंकि मुझे भी नहीं आता जीरो पॉइंट जीरो वन का स्क्वायर क्या होता है, तो हम यहाँ पे साइड में मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर आप यहाँ पे इस तरह से ना करो ना तो हम इसको सिंपली कर सकते हैं। देखो जीरो पॉइंट जीरो वन का स्क्वायर यानी जीरो पॉइंट जीरो वन को दो बार मल्टीप्लाई करना है, यही करना है ना। डेसिमल हटा दो, नीचे क्या आ गया हंड्रेड आ गया, यहाँ भी डेसिमल हटा दो, नीचे क्या आ गया हंड्रेड आ गया। तो ऊपर सिर्फ क्या बचा, ऊपर से वन से पहले कितने भी जीरो लगा लो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये वन बाय हंड्रेड हो गया और यहाँ पे भी क्या हो गया वन बाय हंड्रेड हो गया। तो numerator one into one one ही होता है और नीचे कितने जीरो आ गए वन टू थ्री फोर आ गए। तो इसका मतलब हमें फिर से ये डेसिमल की फॉर्म में लिखना पड़ेगा, सारे नंबर डेसिमल में। तो इसका मतलब चार जीरो चार नंबर के बाद में हमें डेसिमल लगाना है। भाई वन बाय टेन होता तो एक नंबर के बाद डेसिमल लगाते हैं ना, जैसे यहाँ पे देखो, आ, इधर देखो, जैसे ये हमारा वन बाय टेन है, इसको डेसिमल में लिखना है, नीचे एक जीरो तो एक नंबर के बाद डेसिमल लगेगा, तो वो नंबर हमारे पास है। वन बाय हंड्रेड होता है तो दो नंबर के बाद डेसिमल लगेगा, तो हमारे पास तो एक ही नंबर है, तो वन के पीछे जीरो नहीं लगाते, वन के आगे लगाते हैं। पीछे लगाने पे तो ये वन क्या हो जाता है टेन बन जाता है ना, तो ये आपका पॉइंट जीरो, नीचे दो जीरो तो ऊपर दो नंबर के बाद डेसिमल लगेगा, तो हम बना लेते हैं। और ये वन बाय अगर थाउजेंड हुआ तो तीन नंबर के बाद होगा, तो ऊपर हम यहाँ पे दो जीरो लगा दें, एक नंबर तो पहले से है ना, तो दो जीरो लगा के इसके आगे डेसिमल लगा देते हैं, यही करते हैं। तो सेम यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे नीचे चार नंबर जीरो है तो चार नंबर के बाद डेसिमल लगना चाहिए, तो एक नंबर तो हमारे पास है, इससे पहले हम तीन जीरो और लिख लेते हैं, तो ये हमारा हो गया यहाँ पर चार नंबर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा zero point zero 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 one हो गया और आगे हमारा डैश चल ही रहा है, ठीक है। तो फिर इन्होंने आपको थ्री डिजिट का, तो बस थ्री डिजिट हमने यहाँ पे लिख दिया, बस। अब इसको आगे सॉल्व करो तो वन वन जा वन हो गया, प्लस माइनस माइनस हो गया, तो ये तो आप मल्टीप्लाई कर लोगे, फाइव वन जा फाइव हो गया और ये जीरो पॉइंट जीरो तो आपका एज इट इज हो गया। फिर ये टेन से जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो देखो यहाँ पे डेसिमल अटके नीचे क्या आएंगे, इस तरह से आएगा, ये टेन से मल्टीप्लाई हो रहा है, भाई इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, जब इससे इस, ये इससे ये लिखा तो ये इसके बराबर है, तो एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया कैंसिल हो गया, मतलब अब ये डेसिमल तीन नंबर के बाद हो जाएगा, ये डेसिमल यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, नीचे तीन नंबर हो गए ना, तो तीन नंबर हो गए तो ये डेसिमल तीन नंबर के बाद होना चाहिए, तो दो जीरो और एक ही है, तो यानी यहाँ पे क्या हो गया आपका zero point zero zero one हो गया, ये क्योंकि टेन मल्टीप्लाई में तो डेसिमल यहां से इधर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपको तीन नंबर ही सॉल्व करने, क्योंकि अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालनी है, इसलिए अब हम आगे डैश नहीं लगा रहे। तो ये हमारा यहाँ पे हो गया सॉल्व। अब इसमें प्लस प्लस को तो चाहे आप ऐड कर लो, तो ये प्लस यहाँ पे ऐड हो जाएगा, तो देखो ये नंबर है ना, इसके बाद डेसिमल लगेगा, तो ये ऐसे ऐड होगा, यहाँ पे ऐड होगा, ये इस तरह से यहाँ पे देखो ये आपका वन है, point zero zero one zero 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 ऐसे लिख सकते हैं, इसको वन को हम ऐसे लिख सकते हैं। अब क्योंकि हमें डेसिमल नंबर ऐड करना है, डेसिमल के बाद तीन नंबर है तो हमने डेसिमल के बाद तीन जीरो लगा दिए, तो ये वन हो गया जीरो जीरो और ये डेसिमल और ये वन, तो ये आपका क्या हो गया वन पॉइंट जीरो जीरो वन हो गया, फिर माइनस जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो गया। अब इसको भी सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो गया वन पॉइंट जीरो जीरो वन, तो ये क्या हो गया आपका जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो गया, यहाँ कुछ नहीं तो आप जीरो लिख दो, तो ये आपका वन माइनस जीरो कितना हो गया यहाँ पर वन हो गया। फिर यहाँ से कैरी लेके आओ, ये नाइन, ये टेन हो गया, इसने इसको दिया नाइन हो गया, नाइन माइनस फाइव कितना हो गया नाइन, नाइन माइनस फाइव नहीं, सॉरी टेन माइनस फाइव, ये टेन होगा ना, तो टेन माइनस फाइव आपका फाइव हो गया, ये आपका नाइन रह गया, ये इसने कैरी दे दी, ये भी जीरो हो गया, यानी कि आपका आंसर यहाँ पर कितना आया, zero point zero point nine five one. अब पीछे आंसर में क्या है, एक जीरो एक्स्ट्रा लगा हुआ है यहाँ पे। अब मैंने नाइन फाइव लिखा वन लिखा ना, तो आपको होगा कि आपका आंसर मैच नहीं कर रहा, बट पीछे एक जीरो एक्स्ट्रा लगा हुआ है, तो पीछे तो चाहे आप कितने ही जीरो लगा लो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहाँ पे डेसिमल के बाद में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये हमने यहाँ पे आंसर बना लिया, यानी कि थ्री टर्म्स तक इसको एक्सपांड करोगे तो उसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू कितनी होगी, zero point nine five one zero होगी। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। तो बहुत इजी क्वेश्चन था, कोई टफ क्वेश्चन था, बट गलती मत करना। इस तरह के क्वेश्चन जब आते हैं तो आप ये डेसिमल वाले क्वेश्चन में हो, माइनस प्लस हो, तो मिस्टेक्स मत करना बस। ठीक है, अब बचे हुए तीन क्वेश्चन हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नोट्स के लिए आपको कहाँ जाना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, नहीं तो MathsTeacher डॉट ब्लॉग पे जाकर के भी आप नोट्स डाउनलोड फ्री में कर सकते हो। Thank you.